question number one क्या है कि in the NIAGNO3 cell है ठीक है ना और पूछने लगू गिवदा cell representation क्लियर चला ना सरे वीडियो समझ मारा सबको दखाई दे रहे ना चलिए वह देख अम मैं करां cell representation बतानी है और तेरे पास क्या है NIAGNO3 क्या है तो कभी भी सबसे पहली बात तो मैं तो दो चीज़ बताएं कभी भी लेक्ट्रो केमिस्ट्री में डील करेगा ना अब नरस्थ तक जब भी तू डील करेगा नरस्थ तक concentration cell तक electrolytic cell तक तुझी एक चीज़ ध्यान रखनी है कि सबसे पहले उसमें एनॉड निकाल दूसरा उसमें कैथोड निकाल और तीसरा उसमें overall cell reaction निकाल यहां से लेक्ट्र यह पूरे इस लेक्ट्र का यह बहुत important point है कि कभी भी cell को कभी भी कोई साभी cell हो चाहिए full cell हो चाहिए half cell हो अगर डील करना है सबसे पहले उसका एनॉड निकाल के दे मुझे उसका कैथोड निकाल के दे और उसके बाद overall cell reaction निकाल के दे और बना दे cell representation रूल दमाग में रखने हैं मैं कह रहा हूं यहां मेरे पास क्या थे एन नाई था और एजी था तो अभी मैं इसी लेक्ट्र में करूंगा इलेक्ट्रो केमिकल सीरीज ठीक है ना बहुत important है ठीक है मुझे data देती है reduction potentials के oxygen potentials के कौन रे एलेक्ट्र यह जो सीरीज एलेक्ट एजी है simple एजी positive electron खाएगा किसमें जाएगा रे एजी solid में जाएगा मतलब क्या हुआ इलेक्ट्र केमिकल सीरीज से data पता चल जाता है कि इसका जो इनोट आरपी है वो क्या है ज्यादा है किस से रे निकल से बोलो बास समझ में आई है नहीं आई अगर आई तो अब मुझे पता चल गया एनोड कोन है भाईया निकल गेविंग के निकल पलस टू दो एलेक्ट्रोन निकाल गे और यहां से मुझे पता चल गया एजी positive जो है वो एलेक्ट्रोन खाएगा और एजी solid में जाएगा बास समझ में आगई अब overall selection चाहिए मैं देखता हूं यहां पे दो एल multiply करूंगा यह भी दो यह भी दो यह भी दो लेकिन दो चीज दिमागे में ध्यान रखियो कि अगर मैं तुझे यहां पे data दे देता किसका इनोट आरपी का या इनोट ओपी का ठीकर ने इसको उपर सवाल भी करवाऊंगा अभी में तो ध्यान रखियो यह कैसी property है यह intensive property है और भी आगर यह intensive property है ना तो इसमें यह non additive property है इसका मतलब इसमें जो तू यहां पे जो भी तू अपनी reaction के साथ खेला करेगा ना इसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा इसकी value में यह तो एक standard value है याद कर मैंने lecture की starting में तुझे बताया था तो simple सी बात थी आप तुझे क्या होगा दो electron से दो electron cancel यहां पे क्या हो गया nickel solid 2AG positive giving के क्या nickel 2 positive simple plus के 2AG solid और अब तू बड़ी आसाई से cell representation कर सकता है क्या याद कर A bridge और C A node पे कौन है nickel है दोनों अलग-अलग phase में है तो मैंने nickel NI2 पलस कर दिया बीच में bridge आया कैथोड पे कौन है AG positive है किस में जाता है solid में जाता है बेसक solid aqueous मतलेक तुने डंडा लगा दिया phase के लिए खतम कहानी तो simple सी तेरे पास क्या होगी रे cell representation होगी